नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आचार्य Mayank Sharma. नव वर्ष की ढेरों शुभकामनाएं आप सभी को। दर्शकों, हम लाए हैं आपके लिए अल्फाबेटिकली यानी कि नाम अक्षर के आधार पर आपका वार्षिक राशिफल। अगर आपके पास अपनी जन्म तिथि नहीं है, जन्म पत्री भी नहीं है, जन्म कुंडली भी नहीं है, तो आप केवल अपने बोलते नाम से ये जान सकते हैं कि आपके लिए दो हज़ार चौबीस कैसा रहेगा, कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य, कैसा रहेगा काम कारोबार, कैसा रहेगा आपका वैवाहिक जीवन और कितना पैसा इस वर्ष में आपके पास आएगा, ये भी आपको जानकारी देंगे। तो पूरी सीरीज ए टू जेड तक देखना ना भूले, सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर।
अक्षर नाम से जानिए अपना भविष्य। शनि का साल दो हज़ार चौबीस कैसा रहेगा? दो हज़ार चौबीस में मिलेंगे तरक्की के कितने मौके, कमाई के जुटेंगे कितने साधन, दो हज़ार चौबीस में भाग्य का मिलेगा कितना साथ, पूरे साल रहेगा किस ग्रह का प्रभाव। Dharm Gyan पर देखिए Alphabet Prediction दो हज़ार चौबीस।
नमस्कार, अल्फाबेटिकल Prediction दो हज़ार चौबीस में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा, मेरे साथ मौजूद है आचार्य Mayank Sharma जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
तो अल्फाबेटिकल प्रेडिक्शन मतलब नाम अक्षर के हिसाब से आपका आने वाला भविष्य कैसा रहेगा। जी हाँ, अगर आपका नाम D अल्फाबेट से यानी कि डी अक्षर से शुरू होता है तो आने वाला समय यानी कि दो हज़ार चौबीस आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है। हम इसमें आपको ये बताते हैं कि अक्षर के हिसाब से, नाम अक्षर के हिसाब से कौन से ग्रह का प्रभाव आप पर ज्यादा देखने को मिलेगा और आपका स्वभाव कैसा होगा, और साथ ही साथ health, wealth, personal, professional overall देखिए दो हज़ार चौबीस आप लोगों के लिए कितना यादगार साबित होने वाला है, सब कुछ जानेंगे। तो सबसे पहले देखिए, ये समझना जरूरी है कि अल्फाबेटिकली प्रेडिक्शन किस आधार पर की जाती है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, बताएं मयंक जी।
देखिए, अल्फाबेटिकली प्रेडिक्शन जो कविता जी की जाती है वो नाम राशि के आधार पर की जाती है। जैसे जिसका नाम डी से आ रहा है तो डी से अगर कोई भी जैसे नाम अक्षर निकलता है तो उसकी राशि हम एक बना लेते हैं चंद्र राशि को देखकर, और उस राशि के आधार पर प्रेडिक्शन की जाती है।
हम्म हम्म हम्म
जी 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 बिल्कुल जी।
चंद्र राशि के आधार पर आप अब जो कि आज हम डी अक्षर नाम वाले लोगों के बारे में बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले जानना चाहूंगी कि नवग्रहों में से किस ग्रह का प्रभाव इन लोगों पर सबसे ज्यादा देखने को मिलता है और इनका ये किस इनका बर्ताव कैसा होता है, किस नेचर के ये लोग होते हैं।
देखिए, डी अगर हम राशि की अल्फाबेट की बात करें तो इनके ऊपर जो है बृहस्पति का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है और बृहस्पति के प्रभाव के चलते ये लोग बहुत ही मिलनसार और अच्छे स्वभाव के होते हैं।
हम्म
मीन राशि इनकी आती है अगर डी नाम से देखें, और इनके लिए आ, हम कहते हैं कि ये लोग बहुत ही अच्छे, मिलनसार, भाग्यवान होते हैं और बहुत ही दिलदार इंसान होते हैं।
हम्म
अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ही आ, ये दृढ़ इच्छा शक्ति दिखाते हैं, अपने सभी कार्यों को बहुत अच्छे से अंजाम देते हैं। इनका जीवन जो है बहुत ही अच्छा रहता है और कभी कभी इनको तमाम उतार चढ़ाव का सामना भी जीवन में करना पड़ता है, लेकिन ओवरऑल जो है इनका समय जो है जीवन का बढ़िया रहता है। तीस वर्ष की आयु के बाद जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की करते हैं।
चलिए आइए अब आगे बढ़ते हैं और अब सिलसिला तरीके से जानते हैं। सबसे पहले देखिए बात करेंगे आपकी Health को लेकर, यानी कि Health वाइज आने वाला समय आप लोगों के लिए कैसा रहेगा।
देखिए, सेहत के नज़रिए से बात करें तो इनके लिए ये वर्ष जो है, अगर आ, हम बात करें आ, मई तक का, तो इनकी सेहत काफ़ी अच्छी रहेगी। मई तक की सेहत संबंधी कोई परेशानी नहीं है, लेकिन मई के बाद आपको अपनी सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि बृहस्पति चेंज होंगे तो यहाँ सेहत में थोड़ी बहुत चेंजेस देखने को मिलेंगे, Health इश्यूज देखने को मिल सकती है, इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखें। और साथ ही साथ साढ़े साती का प्रभाव भी आपके ऊपर है, जिसके चलते भी थोड़ा उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ जाता है। सेहत संबंधी परेशानियां बढ़ सकती हैं, कोई पुरानी बीमारी चल रही है तो इस समय बढ़ सकती है। तो कुल मिलाकर अपनी सेहत का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए ये थोड़ा ज़्यादा बेहतर रहेगा।
चलिए Health वाइज तो आपने बताया, बात करूँ अगर इनकी पर्सनल लाइफ को लेकर तो रिश्तों के मामले में क्या लगता है आने वाला समय डी अक्षर वाले लोगों के लिए कैसा गुजरेगा?
देखिए, रिश्तों के लिहाज से इनका आने वाला समय जो है मेरे को थोड़ा सा राहु के और शनि के चलते चैलेंजेस भरा रह सकता है। दो हज़ार चौबीस है तो रिश्तों में मधुरता लाने का प्रयास करें। ऐसी भी नहीं है कि कोई बहुत बड़ी संकट की बात आ रही है। राहु की स्थिति के चलते क्या परेशानियां रहती है कि कभी कभी वैचारिक मतभेद रहते हैं, चाहे आपके पारिवारिक जीवन में हो, चाहे आपकी पत्नी के साथ हो, पति के साथ हो या कार्यस्थल पर हो, तो उस चीज़ से आपको बचना चाहिए। वैचारिक मतभेद के चलते रिश्ते खराब होने का डर या आशंका बनी रहती है, तो कोशिश करें रिश्तों में मधुरता लाने का प्रयास करें और किसी भी तरह का कोई मतभेद ना हो, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। कोई गलतफहमी है तो उसको मिल बैठकर सुलझाने का प्रयास करना चाहिए।
जी चलिए अब बात करते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर, काम कारोबार करियर कैसा रहेगा मयंक जी? जो नौकरी पेशा वाले लोग हैं जिनका अपना बिजनेस है और डी अक्षर वाले लोग अगर कुछ करने की नया सोच रहे हैं तो क्या लगता है कि चौबीस इनका कितना बेस्ट रहेगा?
देखिए, नई शुरुआत करने से पहले आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण करा के, कुंडली दिखाकर ही नए काम की शुरुआत करें, क्योंकि गोचर की स्थिति आपकी उतनी बेहतर नजर नहीं आ रही है। साढ़े साती भी है, लगन में राहु भी आ गए हैं, तो थोड़ा सा यहाँ संभल कर आपको चलना होगा, अन्यथा तो आपकी परेशानी जीवन में बढ़ भी सकती है।
जी
तो इस समय विशेष ध्यान रखने की जरूरत है आपको।
इस D अल्फ़ाबेट वालों, थोड़ा संभल के चलेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
चलिए अब बात करूंगा इनकी wealth को लेकर, तो क्या लगता है मतलब फाइनेंशियली कितने स्ट्रांग रहेंगे दो हज़ार चौबीस में, कितनी सेविंग्स ये लोग कर पाएंगे?
देखिए, दो हज़ार चौबीस में आपको धन संचय का, धन लाभ का योग तो बन रहा है, क्योंकि बृहस्पति की स्थिति मई तक बहुत उत्तम है, जो कि जबरदस्त धन लाभ देगी। लेकिन मई के बाद का जो समय है वो थोड़ा मिला जुला रहेगा फाइनेंशियली, यानी कि पैसा खर्च भी ज़्यादा रहेगा और पैसा आएगा भी, तो इस तरह की स्थिति बनेगी।
जी।
और कार्य क्षेत्र में मैं ये भी सलाह दूंगा कि आपको बदलाव अगर करना है या नए काम की शुरुआत करनी है तो आपको सोच समझकर करना चाहिए, अन्यथा तो परेशानी बढ़ सकती है।
भाग्य प्रतिशत क्या कहता है, आपको क्या लगता है भाग्य कितना साथ देगा पूरे साल?
देखिए, तकरीबन अस्सी फीसदी से पिचासी फीसदी के बीच में इनका भाग्य इनका साथ देता हुआ इनका नजर आ रहा है और भाग्य के बल पे भी इनके काफी कुछ काम बन जाएंगे।
हम्म।
अगर आपको कोई बड़ा काम निपटाना है, कोई बड़ी चीज करनी है तो मई से पहले पहले करेंगे तो ये आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगी।
चलिए अब बात करते हैं मयंक जी से, जानेंगे आप लोगों के लिए रेमेडीज और मयंक जी की एक छोटी सी सलाह।
देखिए, उपाय के तौर पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि शनि और राहु का आप उपाय करें तो बहुत अच्छा रहेगा। शनिवार के दिन संध्याकालीन में शनिदेव को सरसों का तेल चढ़ाएं, पांच बादाम चढ़ाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। और राहु की शांति के लिए भगवान शिव की आराधना करें, शिवलिंग पर कच्चा दूध और शहद चढ़ाएं तो बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
बुधवार के दिन आपने क्या करना है कि गणेश जी को आपने इलायची या फिर सिंदूर चढ़ा के आना है और नदी में नारियल प्रवाहित करना है।
हम्म।
तो ये उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से बहुत ही आपको लाभ मिलेगा। और सलाह के तौर पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये सलाह देना चाहूँगा कि इस वर्ष जो है नए कार्य की शुरुआत सोच समझ कर ही करें और धन का निवेश भी खासकर मई के बाद सोच समझकर आपको करना चाहिए।
जी।
रिश्तों में मधुरता लाने का प्रयास करें, वाणी पर संयम रखेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगी स्थिति।
एक सवाल लास्ट में आपसे जानना चाहती हूँ कि राहु केतु एक लंबे समय से अब एक तरफ मीन में है और दूसरी तरफ कन्या में है, शनि का भी एक तरफ मार्गी होना और देवगुरु बृहस्पति का मार्गी होना, तो ये चार बड़े ग्रह हैं, इनका प्रभाव क्या लगता है डी अक्षर वाले लोगों के लिए कैसा रहेगा?
देखिए, इनके प्रभाव देखें तो इस समय इनके लिए अब सिर्फ बृहस्पति ही शुभ नजर आ रहे हैं, बाकी तीनों मिला जुला प्रभाव रहेगा।
बाकी तीनों से थोड़ा सा मिला जुला। चलिए, तो ये थे मिस्टर मयंक जी, जिनसे मैंने जाना है कि अल्फाबेटिकली प्रिडिक्शन आप लोगों के लिए क्या कुछ कहती है डी अक्षर वाले लोगों के लिए।
बिल्कुल।
हम दोनों को दीजिए इजाजत, नमस्कार।